हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम क्विकली सीखेंगे कि कैसे आईटी नेटवर्किंग स्टूडेंट अपने naukri profile में अपने प्रोजेक्ट डिटेल्स अपडेट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोजेक्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, जहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है ऐड प्रोजेक्ट का। हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक विंडो ओपन होकर आएगी जिसमें डिटेल्स हमारे सामने आ जाएंगे रिलेटेड विद प्रोजेक्ट। यहाँ पर हम अपने प्रोजेक्ट डिटेल को फिल कर सकते हैं। आइए दोस्तों स्ट्रेट अवे सीखते हैं कि हम प्रोजेक्ट डिटेल कैसे फिल कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइटल का ऑप्शन आया है, जहाँ पर हमें प्रोजेक्ट टाइटल मेंशन करना है। तो यहाँ पर हमने प्रोजेक्ट टाइटल मेंशन किया हुआ है नेटवर्क डिप्लॉयमेंट। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ ये एक डमी डिटेल है, तो उसको उसी तरीके से कंसीडर करिएगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है tag this project with your employment और education. अगर आप कहीं काम कर रहे हैं और उसके साथ में अपना प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो डिटेल उस हिसाब से मेंशन करिए। अगर आप कहीं आ, केवल पढ़ाई कर रहे हैं तो उस हिसाब से मेंशन करिए। तो यहाँ पर मैंने पिक किया है कि कैंडिडेट जो है वो अंडर ग्रेजुएट है और उसके साथ में वो ये प्रोजेक्ट कर रहा है। अब यहाँ पर क्लाइंट नेम देने के लिए बोला गया है, तो यहाँ पर एक डमी नाम पिक किया गया है one two three technologies private limited. अब यहाँ पर नया ऑप्शन हम आ, सामने है कि प्रोजेक्ट स्टेटस क्या है, कि मतलब प्रोजेक्ट अभी चल रहा है या ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने पिक किया है कि प्रोजेक्ट अभी चल रहा है, इन प्रोग्रेस है, आ, 2024 जनवरी, मतलब जनवरी 2024 से अभी तक ये प्रोजेक्ट चल रहा है। अब यहाँ पर ये मांग रहा है डिटेल्स ऑफ प्रोजेक्ट। तो देखिए प्रोजेक्ट डिटेल लिखते समय में हमेशा ध्यान रखिए, टाइटल लिखिए प्रोजेक्ट का। तो देखिए यहाँ पर टाइटल लिखा गया है नेटवर्क डिप्लॉयमेंट, और साथ में एक समरी दी गई है कि ये प्रोजेक्ट क्या है, जिसमें मेंशन किया गया है project involve setting up a secure and scalable network for a small business incorporating both wired and wireless solution to enhance connectivity and security. उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके ऑब्जेक्टिव लिखे हुए हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है उसे मेंशन किया गया है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मेंशन किया गया है टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज़ की इस प्रोजेक्ट में कौन-कौन से टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज यूज़ किए गए हैं, जिसमें मेंशन किया गया है router, switches, wireless action points, firewall software, VPN technologies and network monitoring tools. उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर की स्टेप्स मेंशन किए गए हैं कि इस प्रोजेक्ट में क्या की स्टेप्स परफॉर्म किए गए। And last but not the least आप देख सकते हैं यहाँ पर आउटकम मेंशन किया गया है कि अभी तक इस प्रोजेक्ट में क्या आउटकम है। तो आप इस तरीके से अपने प्रोजेक्ट डिटेल को मेंशन कर सकते हैं अपने naukri profile में। याद रखिए अगर आप अपना प्रोजेक्ट डिटेल, इंटर्नशिप डिटेल या एम्प्लॉयमेंट डिटेल बहुत अच्छे से फिलअप करते हैं तो आपके पास इंटरव्यू अपॉर्चुनिटी आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं।